सीतापुर में मामूली विवाद हुआ खौफनाक जम कर हुई फाइरिंग और चले हत्कोले बवाल में कई लोग हुए घायल पूरे इलाके में फैली दहशत जमीन के एक छोटे से टुकड़े के खातिर इनसान ऐसी हरकते कर बैठता है जिससे वो कानून का गुनहेगार बन जाता है दुनिया जानती है कि आज की तारीक तक कोई भी कानून से खिलवार करने के बाद बच नहीं सका है बावजूद इसके वो कानून तोड़ने में गुरेज नहीं करता कुछ ऐसा ही मनजर सीतापुर में देखने को मिला जहां जमीन के टुकड़े के खातिर दो पक्षों में बवाल हो गया लेकिन हद तो तब हो गई जब एक पड़ोसी ने दूसरे पड़ोसी पर हतगोलों से हमला कर दिया जिसमें कई लोग बुरी तरह घायल हो गए इलाके में तहशत फैलाता ये मामला सीतापुर चिले के महमूदाबाद कोतवाली इलाके के मीरा नगर गाउं का है जहां रजजन और उसके पड़ोसी में किसी जमीन को लेकर विवात चल रहा था रजजन की माने तो वो अपने घर के बहार टहलने निकले थे कि अचानक उनके पड़ोसी ललन ने उन पर हमला कर दिया जिससे उनके सिर में चोटा अगई इतना ही नहीं रजजन का आरौप है कि ललन के परिवार के बाकी सदस्यों ने उन पर हथकोलों से हमला कर दिया और तो और कई राउंड फाइरिंग की गई जसमें रच्चन के परिवार के कई लोग खायल हो गए तो आप कहा थी जब घटना घटी तो आप कहा थी तो आप अपने गर्मा रहा थी अच्छा अपने गर्मा रहा था रोजय का टाइम था और सब रोजय खोल के बाहर घूमने निकल रहे थे तभी कुछ आवाज आई डगने की तो बाहर निकल के देखा तो कुछ डगा भी और वहीं अगर रच्चन की बुजर्ग मा की माने तो जिस वक्त उनके पास हत्गोला फटा तो वो भी खौफसता हो गई उनके मुताबिक इस जगड़े में हुई फाइरिंग और हत्गोलों से किसी की जान भी जा सकती थी हम अपने मैठेरां के इनके तले बैठे नहीं रहन भी जान भी खता मगी ते न दगा आद गुल्णा अव हम देरी पसे उतरे जाते रहें अंदर से कोठे जिए अबस होई चैन बहुत जो अंधर से दगा हम देरी पाइगे अव जो जब डगा होनी खटिया पे हियां दगा त रिखाइशी इलाके में हुई वार्दात की खबर जैसे ही पुलिस को लगी तो आलादिकारी समेथ फोर्स भी मौके पर पहुच गई और सुबूत एकठा करते हुए घायलों को अस्पताल पहुचाया गया यह सकेच चाचा बतीजे का विवाद है इनके दोनों के बीच पुष्टैनी जमीन के बटवारे को लेकर विवाद चलना है मामला अभी कमिशनर साब के हाँ लंबिट है और दोनों ही पच्छों को पहले दुपावल दिया गया था कल जो है कल शाम को जो भकीदे वाला पक्षय इसने अपने चाटे के ऊपर दिवाली वाला जो सुतली बवम होता है उसके पाद बचा हुआ रखा था उससे वो फैक करके मारा और उसको इर से भी प्रहार किया उपर जिससे उसके से में चोटाई है इस सम्मंद में वादी की तहरीर पर थाना महमूनावाद में धारा 335, 336, 323, 504, 556 और 5 मिसफोटर अधिनियम का मगत्मा पनिक्रित किया गया है पीडिपच की मेडिकल करा दिया गया है और एक व्यक्तिकी गरवतारी भी हो गई है पोलिस ने मामला दर्ज करते हुए दो आरोपियों को गिरवतार कर लिया है साथ ही मामले की जाच की जा रही है ताकि साजिश में शामिल और लोगों को गिरवतार किया जा सके सीतापुर से नियो स्टैमिनेशन के लिए आला मंसारी के रपोर्ट कर दो